जी अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है बाईसवां चैप्टर है genetics का, जिसका नाम है वेरिएशन एंड genetics. देखते हैं इसके अंदर हमने क्या क्या स्टडी करना है, इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं आज हम। बेसिकली जो genetics है यहाँ पे अगर हम स्टडी करते हैं तो भैया एक चीज के बारे में हम स्टडी करेंगे और इसका नाम है स्टडी ऑफ स्टडी ऑफ इनहेरिटेंस। तो विरासत की अगर स्टडी करनी है, इनहेरिटेंस की अगर स्टडी की जाती है, इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ना, तो वो हम एक ही ब्रांच के अंदर करते हैं और उसका नाम क्या है, they are called genetics है। अगर मैं कहता हूं इनहेरिटेंस में हम क्या स्टडी करते हैं, तो हम यहाँ पे स्टडी करते हैं हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक्स। हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब कि यहाँ यहां पर हम खसूसियात के बारे में, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में स्टडी करते हैं, जो खसूसियात वरासी होती हैं। अब जो वरासी खसूसियात होती हैं इनकी पहचान क्या है, इनकी क्या पहचान है, वरासी खसूसियात हम किसको कहते हैं? बेसिकली ये ऐसी खसूसियात होती हैं, अगर इनके बारे में देखा जाए, जो पास करती है, जो ट्रांसफर होती है, जो आती हैं, विच ट्रांसफर फ्रॉम, कहां से आती है, from parents to offspring, from parents to offspring. तो ऐसी खसूसियात जो मां बाप से बच्चों के अंदर जाती है, ऐसी खसूसियात को नाम देते हैं, they are called hereditary characteristics. इनके बारे में स्टडी करना जिस ब्रांच में हम करते हैं उसका नाम क्या है, they are called genetics है। अब बेसिकली जो ट्रांसफर करने वाले कैरेक्टरिस्टिक्स को, हेरिडिटरी कैरेक्टरिस्टिक्स को, वो कौन सी चीज है? बेसिकली उसका नाम है, जो बुनियादी चीज है, जो कि सारी इंफॉर्मेशन रखता है, उसका नाम है Gene. उसको हम नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड Gene है ये। अब Gene क्या है? अब जो Gene है अगर देखा जाए, ये यूनिट ऑफ genetics है, यूनिट ऑफ genetics है। जो विरासत का genetics का यूनिट है, हम उसको नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड Gene है। अब Gene का काम क्या है? इसका एक ही काम है, रिस्पॉन्सिबल होता है ये, रिस्पॉन्सिबल फॉर बायोलॉजिकल इंफॉर्मेशन। सारी की सारी एक जानदार की जो इंफॉर्मेशन है वो सारी के सारे Gene के पास होती है, मतलब कि Gene के पास सारी के सारी बायोलॉजिकल इंफॉर्मेशन मौजूद होती है। जैसे कि कह सकते हैं सर अली का रंगत, सर आंखों, सर अली की आंखों का कलर, सर अली की बालों का कलर, सर अली की हाइट, ये सब कुछ जो कंट्रोल कर रहा है, मेरी बॉडी की सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स को जो कंट्रोल कर रहा है, जो माँ बाप से आ रही है, वो कौन कंट्रोल कर रहा है? वो Gene कर रहा है। दादा से भी मिलता हूँ, चाचा से भी मिलता हूँ, फूफो से भी मिलता हूँ, मामा से मिलता हूँ, बाबा से, ये सारे के सारे जिनसे मैं मिलजुल रहा हूँ, इनका मतलब उनका जीन्स जो मेरे अंदर आए वो सेम टू सेम है। तो ये सारी के सारे जो हमारी बॉडी की कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कंट्रोल करने वाला कौन होता है? वो Gene होता है। अब Gene आपको नजर कहां पर आता है? फॉर एग्जाम्पल ये एक सेल है।
आप सेल के अंदर से निकालते हैं न्यूक्लियस को और न्यूक्लियस के अंदर से आप निकालते हैं Chromosome को। और Chromosome के अंदर अगर देखा जाए तो दो चीजें हैं, एक का नाम है हिस्टोन प्रोटीन है, हिस्टोन प्रोटीन मौजूद होती है, और प्रोटीन के साथ साथ जो दूसरी चीज है उसका नाम है डीएनए। क्या मौजूद है? डीएनए मौजूद है। इस डीएनए के अंदर आपको नजर आता है जिसका नाम क्या है? Gene. Gene नजर आता है। वो कैसे नजर आता है आपको, किस तरह होता है, किस तरह से आपको नजर आता है? तो अगर Gene की बात की जाए तो डीएनए के पास Gene मौजूद है। तो कैसे मौजूद है? डीएनए के पास अगर देखा जाए स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है, specific sequence of nucleotide DNA के अंदर specific sequence of nucleotide, nucleotide का एक मखसूस सीक्वेंस होता है जो कि डीएनए के अंदर आपको या डीएनए के अंदर आपको नजर आता है, स्पेसिफिक सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड, जिसका काम क्या होता है, विच डिटरमिन द, जिसका एक ही काम है, which determine the sequence of amino acid, which determine the sequence of amino acid of protein. तो जितने भी अमाइनो एसिड्स है प्रोटीन के अंदर वो specific sequence of nucleotide control करता है। और जो डीएनए के अंदर स्पेसिफिक सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड है उस सीक्वेंस को ही बेटा हम बेसिकली नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड Gene है। उसी को हम नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड Gene है। तो Gene के बारे में हमने क्या देखा, ये Genetic का यूनिट है, ये रिस्पॉन्सिबल है बायोलॉजिकल इंफॉर्मेशन का, और ये बेसिकली स्पेसिफिक सीक्वेंस होता है न्यूक्लियोटाइड का जो आपको कहां पे नजर आता है, डीएनए के ऊपर नजर आता है। तो अगर देखें तो डीएनए के पास जो स्पेसिफिक सीक्वेंस उसको क्या नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। और वही न्यूक्लियोटाइड बेसिकली क्या होता है, specific sequence, they are called gene है। अब मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल ये Chromosome है और आपको पता है Chromosome के अंदर ही डीएनए मौजूद है, ठीक है, डीएनए भी इसी के अंदर मौजूद होता है। ये फॉर एग्जांपल ये है Gene मौजूद है, ये एक Gene मौजूद है, ये दूसरा Gene मौजूद है, ये तीसरा Gene मौजूद है, ये चौथा Gene मौजूद है। ऐसे करके काफी ज्यादा जीन्स एक Chromosome के ऊपर मौजूद होते हैं। जहां पे ये मौजूद होता है Gene, उस पोजीशन को क्या नाम देते हैं, मतलब ये Gene यहां मौजूद है, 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 तो जो इसके पोजीशन, इसका नाम क्या है, हम उसको नाम देते हैं दे आर कॉल्ड Locus. Chromosome की वो जगह जहां पे Gene मौजूद होता है, दे आर कॉल्ड Locus. तो Locus क्या है, व्हाट इज Locus? अगर मैं कहता हूं position of gene, position of gene.
on a chromosome. एक Chromosome के ऊपर जो आपको पोजीशन नजर आती है Gene की, उस पोजीशन को नाम देते हैं दे आर कॉल्ड Locus है, दे आर कॉल्ड Locus है, वो हम उसको Locus का नाम देते हैं। मिसाल के तौर पर ये एक Gene मौजूद है जिसका नाम है आई, ये एक आई Gene मौजूद है, ठीक है। ये जो आई Gene मौजूद है इसकी आगे कॉपीज भी मौजूद हैं, जैसे कि इसकी एक कॉपी है आई ए कॉपी है, जैसे कि इसकी एक कॉपी मौजूद है आई बी कॉपी है, जैसे इसकी एक कॉपी मौजूद है स्मॉल आई कॉपी मौजूद है। Gene तो आई है, आगे इसकी क्या कॉपीज मौजूद है। इन कॉपीज को क्या कहते हैं? ये जितने भी कॉपीज मैंने बनाई है, इनकी जो कॉपीज हैं, जो इसकी पार्टनर है, इसको क्या कहते हैं? इसके जो पार्टनर्स है इसको नाम देते हैं दे आर कॉल्ड अलील्स। हम इसको क्या नाम देते हैं? दे आर कॉल्ड alleles. ये अलील्स कहलाता है। तो अलील्स क्या होगा? Gene तो मैंने बता दिया, मगर Gene की जो आगे डिफरेंट फॉर्म्स हैं हम उसको क्या नाम देते हैं? हम इसको कहते हैं basically they are partner of gene. ये पार्टनर है, पार्टनर ऑफ जीन्स है, या आप इसको दूसरा नाम दे सकते हैं, ये अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स है, अल्टरनेटिव फॉर्म्स ऑफ जीन्स है, ये अल्टरनेटिव फॉर्म्स ऑफ जीन्स है, या आप इसको कह सकते हैं कॉपीज ऑफ जीन्स है, कॉपीज ऑफ Gene है। तो जो Gene की कॉपी होती है या अल्टरनेटिव फॉर्म होती है या पार्टनर ऑफ Gene है, हम उसको नाम दे देते हैं दे आर कॉल्ड अलील्स है, दे आर कॉल्ड अलील्स है, हम इसको अलील्स का नाम दे देते हैं। ठीक हो गया बेटा। तो अलील्स का जो कॉम्बिनेशन होता है, जो कि अलील्स जो कि डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ जीन्स हैं, तो डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ जीन्स आपको नजर, दे आर कॉल्ड अलील्स आपको ये नजर आते हैं। अब एक Chromosome के ऊपर इतने ज्यादा जीन्स मौजूद हैं, इतने ज्यादा जीन्स, तो इतने ज्यादा जीन्स एक Chromosome के ऊपर जो मौजूद होते हैं, इस प्रोसेस को क्या नाम देते हैं? इन सब का इकट्ठा रहना क्या कहलाता है? कौन सा ऐसा प्रोसेस है जो इन सब जीन्स को इकट्ठा रखना? मतलब कि कहने दा मतलब ए वे, एक Chromosome दे उत्ते इन्ने बड़े Gene मौजूद न, केला प्रोसेस है जिंदी वजह नाल ए सारे इकट्ठे रहंदे ने? ऐसे प्रोसेस को नाम देते हैं दे आर कॉल्ड लिंकेज। हम इसको लिंकेज का नाम देते हैं, ये लिंकेज कहलाता है, ये लिंकेज कहलाता है। मतलब अगर मैं कहता हूं for example group of genes, group of genes stay together, या इकट्ठे रहते हैं, stay together on each homologous chromosome. एक होमोलोगस Chromosome के ऊपर जितने भी ये आपको इकट्ठे नजर आ रहे हैं जीन्स, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? This process is called, this process is called, हम इस प्रोसेस को नाम देते हैं और इस प्रोसेस का नाम क्या है? दे आर कॉल्ड लिंकेज है। ये क्या नाम है? दे आर कॉल्ड लिंकेज है। तो मैंने यहां बताया कि एक Chromosome के ऊपर जो जीन्स का इकट्ठा रहना है हम इसको क्या कहते हैं? दे आर कॉल्ड लिंकेज है, दे आर कॉल्ड लिंकेज। ये लिंकेज कहलाता है, ये लिंकेज कहलाता है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि इतने ज्यादा जो जीन्स एक Chromosome के ऊपर इकट्ठे मौजूद है, जिस प्रोसेस से मौजूद है, उसका नाम क्या है? दे आर कॉल्ड लिंकेज है, ये लिंकेज कहलाता है। तो टोटल जो जीन्स एक Chromosome के ऊपर मौजूद है उन सब जीन्स को क्या कहते हैं? देखो ना, एक Chromosome उनदे उत्ते मिलियंस ऑफ Gene मौजूद हैं, वो मिलियंस ऑफ Gene जिस प्रोसेस से मौजूद है उस प्रोसेस का नाम क्या है? लिंकेज। अब टोटल जो जीन्स मौजूद हैं एक Chromosome के ऊपर क्या कहलाता है? हम उसको कहते हैं, उन सब जीन्स को कहा जाता है they are called linkage group है, they are called linkage group है, हम इसको लिंकेज ग्रुप का नाम देते हैं। अगर मैं कहता हूं for example total number of genes, total number of genes, ठीक है, total number of genes in each homologous chromosome, एक होमोलोगस Chromosome के ऊपर जितने भी आपको टोटल जो जीन्स नजर आ रहे हैं, भला वो लाख हैं, भला वो हजार हैं, भला वो दस हैं, भला वो पंद्रह हैं, एक होमोलोगस Chromosome को जितने भी जीन्स होते हैं they are called linkage group है, ठीक है। अब यहां पर हमारे जिस्म के अंदर एक Chromosome तो नहीं है, बे इंतहा Chromosome है। तो एक इंडिविजुअल में इतने बड़े Chromosome, मतलब छियालीस Chromosome होते हैं ना एक सेल के अंदर, तो पता नहीं कितने सेल्स हैं और हर सेल्स के ऊपर कितने जीन्स हैं, पता नहीं कितने हैं, ठीक है। तो एक जानदार के टोटल जो जीन्स है उनको क्या कहते हैं? हम उसको नाम देते हैं they are called, they are called genome. तो एक जानदार के अंदर टोटल जेड़े Gene न वो कहलांदे ने जीनोम, मतलब कि total number of genes in each individual, एक इंडिविजुअल के अंदर टोटल नंबर ऑफ जो जीन्स है वो क्या कहलाते हैं? दे आर कॉल्ड जीनोम है। हम उसको क्या नाम देंगे? दे आर कॉल्ड जीनोम है। देखो दो डेफिनेशन आ गई हैं, एक Chromosome के ऊपर टोटल कितने लिंकेज ग्रुप, एक जानदार में कितने हैं, दे आर कॉल्ड जीनोम। चलो भाई, हम इंसान हैं, एक सेम स्पीशीज में टोटल नंबर ऑफ जो जीन्स होते हैं वो क्या कहलाता है? हम उसको नाम देते हैं they are called gene pool. हम उसको क्या नाम देंगे? They are called gene pool. वो हम उसको Gene pool का नाम देते हैं, they are called gene pool. मतलब कि total number of individual in breeding population, इन ब्रीडिंग पॉपुलेशन। एक पॉपुलेशन है जो एक स्पीशीज है, सेम स्पीशीज, टोटल कुत्तियां दी स्पीशीज किन्ने Gene, gene pool कहलाएगा। Total number of genes in cat, बिल्ली ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਟੋਟਲ ਬਿੱਲੀਆਂ ਦੀ ਸਪੀਸ਼ੀਜ਼ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜੇ Gene, gene pool कहलाएगा। इसी तरह अगर देखा जाए, फॉर एग्जांपल मैंने बताया कि Gene ये मौजूद है, फॉर एग्जांपल ये मौजूद है आर Gene, ये आर Gene मौजूद है, इसके आगे डिफरेंट फॉर्म्स हो सकती है, जैसे कि इसके allele R capital R capital भी हो सकता है, इसके allele R capital R small भी हो सकता है, इसके आगे जो कॉपी है वो आर स्मॉल और आर स्मॉल भी हो सकता है, ठीक है, इसकी कॉपी ये भी हो सकता है। अगर देखा जाए ये जो आर कैपिटल आर कैपिटल है, एक मैंने कॉपी क्या बना दी, आर कैपिटल आर स्मॉल है, एक कॉपी कौन सी दी, आर स्मॉल और आर स्मॉल बना दी, ठीक है। यहां पे जो मैं कैपिटल वर्ड लिख रहा हूं आर कैपिटल, और एक मैं लिख रहा हूं आर स्मॉल, एक छोटा कैपिटल, एक कैपिटल वर्ड लिख रहा हूं और एक स्मॉल वर्ड में लिख रहा हूं। जब भी मैं कैपिटल वर्ड में लिखता हूं तो वो हमेशा याद रखिएगा जो कैपिटल वर्ड में होगा, जैसे आर कैपिटल है, हम इसको Dominant का नाम देते हैं, इसको हम Dominant का नाम देते हैं। और जो स्मॉल लेटर जहां भी नजर आता है हम उसको Recessive का नाम देते हैं, Recessive का नाम देते हैं, ठीक है। एक Dominant फॉर्म है और एक क्या है, Recessive फॉर्म है। मिसाल के तौर पर जैसे देखा जाए अगर आर कैपिटल आर कैपिटल है तो दे आर कॉल्ड Dominant, दोनों क्या है, Dominant अलील्स हैं, दोनों क्या है, Dominant अलील्स हैं। अगर देखा जाए एक आर कैपिटल आर स्मॉल, तो एक Dominant है तो जो करेक्टर होगा वो Dominant वाला जाहिर होगा। और Recessive क्या होता है, आर स्मॉल और आर स्मॉल, ये Recessive फॉर्म आपको नजर आती है। Dominant allele कौन सा होता है? Dominant allele वो होता है जो एक्सप्रेस इटसेल्फ, जो अपने आप को जाहिर करता है, जो अपने आप को जाहिर करता है, हम उसको नाम देते हैं, दे आर कॉल्ड Dominant है। और जो अपने आप को छुपाता है, मास्क छुपाने वाला, जो अपने आप को जाहिर नहीं करता, वो कौन सा होता है, Recessive फॉर्म होता है। जैसे मिसाल के तौर पर मटर का दाना है, उसकी शेप पर राउंड, राउंड, ये राउंड कब होगा, जब इसके पास Genotype होगी आर कैपिटल आर कैपिटल या आर कैपिटल और आर स्मॉल होगी। जो फॉर एग्जाम्पल आपके पास मटर का दाना रिंकल, ये उस वक्त जाहिर होगा जब इसके पास आर स्मॉल और आर स्मॉल होगा। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि सर यहां पर देखा जाए तो ये कॉम्बिनेशन है, तो आप ये भी कह सकते हैं ਅੱਧਾ खराब ਹੋਏ, ਅੱਧਾ रिंकल ਹੋਏ तो ਅੱਧਾ राउंड ਹੋਏ, क्योंकि एक राउंड है तो एक रिंकल का भी मौजूद है। ਐਵੇਂ क्यों नहीं है? इसकी रीजन ये है कि जो एक मौजूद है ना कैपिटल, वो अपने आप को जाहिर करता है और दूसरा अपने आप को छुपा लेता है। इसीलिए जो कैपिटल होता है उसको हम Dominant का नाम देते हैं और जो स्मॉल और उसको हम क्या कहते हैं, they are called Recessive. ठीक हो गया। जैसे ये आर कैपिटल है तो इसकी शेप क्या आएगी, राउंड आएगी। अगर एक भी Dominant ना होता, दोनों Recessive होते, तो शेप क्या आती, वो रिंकल की आती। कौन सी आती, वो रिंकल की आती। अब यहां पे देखा जाए, यहां पर आपको दो कॉम्बिनेशन नजर आ रहे हैं राउंड के लिए। एक कॉम्बिनेशन ये है और एक कॉम्बिनेशन ये है राउंड शेप बनाने के लिए, और रिंकल के लिए एक कॉम्बिनेशन है आर स्मॉल और आर स्मॉल है। ठीक है, ये जो अलील्स का कॉम्बिनेशन है जो कि शेप को डिटरमिन कर रहा है, शेप को डिटरमिन कर रहा है, इस कॉम्बिनेशन को क्या कहते हैं? ये अलील्स का कॉम्बिनेशन क्या होगा? They are called Genotype. हम इसको कहते हैं they are called Genotype. अब Genotype क्या है? Genotype हम कहते हैं for example combination of, combination of alleles of gene. जो अलील्स हैं Gene के, जो Gene के अलील्स हैं, इनके कॉम्बिनेशन को कहते हैं they are called Genotype है। अगर मैं कहता हूं Genetic कंप्लीमेंट, Genetic कंप्लीमेंट, इसको हम Genetic कंप्लीमेंट का भी नाम दे देते हैं। जो Genetic कंप्लीमेंट है उसको हम कहते हैं they are called Genotype है। जैसे कि मैंने बताया कि Genotype क्या है, राउंड शेप के लिए जो अलील्स का कॉम्बिनेशन है उस कॉम्बिनेशन को कहते हैं they are called Genotype है। अब इस कॉम्बिनेशन से राउंड शेप बन रही है, इस कॉम्बिनेशन से राउंड शेप बन रही है, इस कॉम्बिनेशन से रिंकल शेप बन रही है। तो जो कॉम्बिनेशन से शेप बनती है, जो करेक्टर बनता है, उस करेक्टर को नाम देते हैं they are called Phenotype, they are called Phenotype. तो Phenotype क्या होता है, Phenotype का मतलब क्या है? अगर मैं कहता हूं फिजिकल अपीयरेंस ऑफ ट्रेट, जो आपको नजर आता है भाई राउंड शेप, रिंकल शेप जो आपको नजर आता है, फिजिकल अपीयरेंस ऑफ ट्रेट, जो ट्रेट, जो खसूसियात आपको नजर आती है they are called Phenotype, और जिस कॉम्बिनेशन से बनता है उसका नाम क्या होगा, they are called Genotype. एक और मैं एग्जांपल देता हूं आपके पास ना, एक और एग्जांपल है, जैसे ब्लड ग्रुप है, A blood group, A blood group है, ठीक है। अब जो blood group A blood group है, ए ब्लड ग्रुप, ये क्या Phenotype है, ये Phenotype है, ये Phenotype है। ये कब बनता है? जब हमारे पास allele का कॉम्बिनेशन होगा आई ए आई ए, या फिर हो आई ए और स्मॉल आई।
तो ये जो कॉम्बिनेशन है दे आर कॉल्ड Genotype, और ये जो करेक्टर है, ये जो ट्रेट बना है they are called Phenotype, they are called Phenotype. Point clear हो गया। तो हमारे पास अगर देखें जाए जो अलील्स है वो दो तरह के होते हैं, एक Dominant फॉर्म में होता है, एक कौन सा होता है, Recessive फॉर्म में होता है। और इन अलील्स के कॉम्बिनेशन को कहते हैं दे आर कॉल्ड Genotype, और इसी से हमारे जो करेक्टर बनते हैं उसको कहते हैं दे आर कॉल्ड Phenotype, जो आपको नजर आते हैं तो उनको नाम दिया जाता है दे आर कॉल्ड Phenotype है। इस पूरे के पूरे चैप्टर में ना, चैप्टर में हमने अगर देखा जाए जो बुनियादी तौर पे लॉ है, दो लॉ, एक लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है, एक लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है। हमने यहाँ पे दो क्रॉस पढ़नी है। एक क्रॉस का नाम है मोनोहाइब्रिड क्रॉस, एक क्रॉस का नाम क्या होगा, मोनोहाइब्रिड क्रॉस है, और एक क्रॉस का नाम है डाई हाइब्रिड क्रॉस है। तो हमारे पास दो क्रॉस हैं, एक का नाम है मोनोहाइब्रिड क्रॉस और एक का नाम क्या है, डाई हाइब्रिड क्रॉस है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या है, मोनो का मतलब एक और डाई का मतलब क्या है, दो, ठीक है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस, अगर मैं कहता हूं क्रॉस ऑफ सिंगल ट्रेट, अगर मैं एक ट्रेट वाले का क्रॉस करवाता हूं तो they are called monohybrid cross. जैसे मिसाल के तौर पर मैं सिर्फ शेप को देख रहा हूं या सिर्फ कलर को देख रहा हूं, एक चीज, एक ट्रेट का जो क्रॉस होता है they are called monohybrid cross है। अगर मैं कहता हूं क्रॉस ऑफ टू ट्रेट, अगर मैं दो ट्रेट का अगर क्रॉस करवाता हूं they are called di hybrid cross. जैसे मैं शेप के साथ साथ कलर को भी देख रहा हूं या कलर के साथ साथ ट्रेट, अ, उसके शेप को भी देख रहा हूं, they are called di hybrid cross. और अगर मैं एक ट्रेट को लिहाज से मैं अगर क्रॉस करता हूं they are called mono hybrid cross. तो ये कुछ कुछ टर्म्स थी छोटे छोटे जो आपको लाजमी पता होना चाहिए, जो कि मैंने बताई genetics की इंट्रोडक्शन के अंदर। इंशाल्लाह जो मेरा पहला लेक्चर होगा वो होगा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के ऊपर, और उसके बाद law of independent assortment, test cross और प्रोबेबिलिटी के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को हम डिस्कस करेंगे। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज।